Hello friends, केवल दो आलू के इस्तेमाल से आज हम बनाने वाले हैं चटपटा और स्वादिष्ट नाश्ता। और हाँ, ये नाश्ता ना तो पूरी है ना कचौरी, बिल्कुल डिफरेंट नाश्ता है, एकदम आसानी से झटपट बन जाता है, चाहे सुबह की जल्दबाजी हो या फिर टाइम की कमी हो। तो दो कच्चे आलू हमने यहाँ पर लेकर पील कर लिए हैं और अब इन्हें हम मोटे वाले कद्दूकस से ग्रेट कर लेंगे। और हाँ, recipe को पूरी देखिएगा, recipe अच्छी लगे तो video को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर आपने अब तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है और ऐसी डिफरेंट recipes देखने के लिए। तो यहाँ पर हमने दोनों कच्चे आलू को अच्छे से ग्रेट कर लिया है और हमने इनको मोटे वाले साइड से ग्रेट किया है। जैसे कि आप देख रहे हैं जो लच्छे निकले हैं हमारे आलू के वो काफ़ी मोटे-मोटे हैं। तो अब हम इन्हें दो से तीन पानी अच्छे से धो लेंगे टंकी के नीचे ले जाके, या आप इन्हें पानी के अंदर ही ग्रेट कर सकते हैं। मैंने इनको सूखा ग्रेट करा है और दो से तीन पानी यहाँ पर मैंने इनको अच्छे से वॉश कर लिया है। इनका जो भी स्टार्च था वो निकाल दिया और एक्स्ट्रा पानी भी मैंने यहाँ पर निकाल दिया। तो ये लच्छे अब बिल्कुल सूखे हैं, तो इन्हें अभी रखते हैं एक साइड में और कर लेते हैं एक छोटी सी तैयारी। तो यहाँ पर मैंने एक पैन लिया है, पैन में यहाँ पर तीन चौथाई कप मैं पानी डाल रही हूँ, यानी कि एक कप से थोड़ा कम मैं यहाँ पर पानी डाल रही हूँ, पूरा एक कप भरकर पानी नहीं ले रही हूँ। दो कच्चे आलू के लिए इतना ही पानी बहुत है। तो यहाँ पर पानी को हमें थोड़ा सा पहले गर्म होने देना है और देखिए जैसे कि इसमें आप देख रहे हैं पानी हमारा गर्म हो गया है। अब इसमें जो हमने आलू के लच्छे ग्रेट करके रखे थे वो यहाँ पर ऐड करने हैं। तो आलू के लच्छे ऐड हो गए हैं। हमें इन लच्छों को थोड़ा सा यहाँ पर पकाना है इसी पानी के अंदर। साथ में ही हमें इनको पकाने के लिए थोड़ा सा स्वाद अनुसार नमक ऐड कर देंगे, इससे हमारे आलू के जो लच्छे हैं वो जल्दी पकेंगे। और साथ में ही एक चम्मच यहाँ पर cooking ऑयल ऐड कर दिया है। कोई भी cooking ऑयल आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। और ये देखिए आलू के जो लच्छे हैं हमारे वो अच्छे से यहाँ पर पक गए हैं। तो हमने यहाँ पर एक से डेढ़ मिनट इन्हें अच्छे से मीडियम टू हाई फ्लेम पर पका लिया है और ये साथ में गल भी गए हैं। तो अब यहाँ पर मैंने ले लिया आधा कप चावल का आटा। हमने यहाँ पर तीन चौथाई कप पानी लिया था, उस हिसाब से आधा कप चावल का आटा लिया है। और गैस की फ्लेम अब हम यहाँ पर कर देंगे बंद, यानी कि गैस को हमें यहाँ पर चालू नहीं रखना है, बंद स्टेज पर ही हमें थोड़ा सा इसको लच्छों के साथ इस तरीके से मिक्स कर देना है आटे को। अभी ये थोड़ा मिक्स है और थोड़ा मिक्स नहीं है, पर ये देखिए बहुत अच्छे से लच्छों में बाइंडिंग आ रही है। तो अब इस मिक्सचर को हम ट्रांसफ़र कर लेंगे एक आटा लगाने वाले बर्तन में, यानी चौड़े मुंह के बर्तन में जिसमें हम आटा वगैरह लगाते हैं। अब इसमें हम हल्के टिंट के लिए एक टुकड़ा अदरक का ग्रेट कर कर ऐड कर रहे हैं, कद्दूकस करके, यानी आप कूट कर भी कर सकते हैं। एक हरी मिर्ची बारीक कट कर कर ऐड कर रहे हैं तीखे के लिए, और बिल्कुल थोड़ा सा डाल रहे हैं हरा धनिया। बहुत कम चीज़ों के साथ, बहुत कम मसालों के साथ झटपट ये आसान और स्वादिष्ट नाश्ता बनकर तैयार हो जाता है एकदम कम समय में। तो यहाँ पर एक चौथाई चम्मच मैंने कुटी हुई मिर्च ले ली है, एक चौथाई चम्मच ही मैं यहाँ पर भुना हुआ जीरा पाउडर डाल रही हूँ और साथ में ले रही हूँ बिल्कुल एक पिंच अजवाइन, जिसको मैंने पहले हाथ पे अच्छे से रगड़ लिया था, जिससे कि जो फ्लेवर है, इसका खुशबू है, वो बहुत अच्छी आए और डाइजेशन के लिए तो ये फ़ायदेमंद है, सभी को पता है। तो अब सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स देते हुए हम इसका एक डो लगा लेंगे, यानी इसे एक आटे की तरह लगा लेंगे। बहुत आसानी से और झटपट ये आटे की फॉर्म में आ गया। ये देखिए बढ़िया सा हमारा आटा लग के तैयार हो गया। अब हाथों को धोकर मैंने थोड़ा सा चिकना कर लिया है, ग्रीस कर लिया है, जिससे जो मिक्सचर है हाथों पे चिपके ना। तो रोटी जितना पेड़ा लेकर मैंने इस तरीके से इसको पहले गोल कर लिया है, फिर हथेली से दबाकर इसे चपटा कर लेंगे और हथेली पर ही इसे दोनों साइड से ठोक ठोक के इस तरीके से टिकिया की शेप दे देंगे। आप चाहते हैं यहाँ पर बोर्ड पर भी इस तरीके से इसको चारों तरफ से गोल गोल कर कर इसे शेप दे सकते हैं। बाकी आप अपनी पसंद से कोई भी शेप दे सकते हैं इस नाश्ते को। तो आज मैं इसको देने वाली हूँ ये शेप और आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया हमारी टिकिया बनकर तैयार हुई है। तो चलिए अब चलते हैं गैस की तरफ। तो गैस पर मैंने पैन चढ़ाया है और बहुत कम तेल के साथ हम Crispy चटपटा नाश्ता बनाकर तैयार करेंगे। तो यहाँ पर हार्डली मैंने दो से तीन चम्मच तेल लिया है, इससे ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं है। और टिकिया को हमने इसके अंदर कर दिया ऐड। तो जब एक साइड से अच्छे से कलर चेंज कर ले तो दूसरी साइड से हम इसको पलट देंगे। हमें यहाँ पर गैस की फ्लेम को मीडियम टू हाई के बीच में रखना है, क्योंकि हमने इसमें चावल आटा मिक्स किया है और चावल आटा मिक्स किया है तो हमें इसे मीडियम टू हाई फ्लेम पर ही यहाँ पर शैलो फ्राई करना है। और आप देख सकते हैं कितना कुरकुरा, कितना Crispy कलर आया है, देखकर ही मुंह में पानी आ रहा है। तो अलट पलट कर मैंने इसे दो से तीन बार में अच्छे से Crispy कर लिया, कुरकुरा कर लिया और यहाँ पर अब हम इन्हें निकाल लेंगे। और ये देखिए तेल भी पैन में एज it is बना हुआ है और नाश्ता बनकर हमारा तैयार हो गया।
तो ये।
देखिए हमारे नाश्ते का फाइनल लुक। घर में अगर मेहमान आ गए हैं, अचानक से समझ में नहीं आ रहा क्या करें, तो झटपट दो कच्चे आलू से आप ये नाश्ता बना सकते हैं या फिर सुबह शाम की चाय के साथ इस नाश्ते को बना सकते हैं, बच्चों के टिफ़िन में दे सकते हैं। बिल्कुल भी समय नहीं लगता इस नाश्ते को बनाने में। और देखिए बिल्कुल भी इसने तेल ऑब्जर्व नहीं करा है, बिल्कुल सूखा सूखा नाश्ता है। एक पीस मैं आपको यहाँ पर तोड़कर भी दिखा देती हूँ। ये देखिए कितने अच्छे से कुक हुआ है, ऊपर से कुरकुरा है और अंदर से बेहद चटपटा है और कम मसालों के साथ बना है। तो recipe अच्छी लगी हो तो video को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर दीजिएगा आपको recipe कैसी लगी।